हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में परमाणु सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक, Chaar Saal Ka Parmanu. संजय गुप्ता पेश करते हैं Chaar Saal Ka Parmanu. आ! पुलिस के कर्तव्यनिष्ठ सिपाही के लिए हर दिन चुनौतीपूर्ण होता है और हर रात जोखिम भरी, क्योंकि कानून की रखवाली करते हुए पुलिस का ऐसा सिपाही हर समय उन अपराधियों के निशाने पर होता है। कानून से खिलवाड़ करना जिनका बाएं हाथ का खेल है। आज ऐसे ही अपराधियों के निशाने पर था इंस्पेक्टर धनुष। यह इंस्पेक्टर हमारे बारे में बहुत कुछ जान चुका है। इसकी ज़ुबान खुली तो हम सब सारी उम्र जेल में बंद रहेंगे, इसलिए इसकी ज़ुबान को हमेशा के लिए बंद करना होगा। ऐसा करके तुम बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करोगे, क्योंकि जब कोई ईमानदार पुलिस वाला शहीद होता है तो सारे शहर की पुलिस फोर्स मैग्नीफाइंग ग्लास लेकर अपराधियों को ढूंढने निकल पड़ती है। बात तुमने सही कही। कौन हो तुम? कानून और मेरा कुत्ते बिल्ली जैसा बैर है और मैं हूँ फ्लैशबैक। वह कल जो गुजर गया, उस गुजरे हुए कल को मैं आज याद दिलाता हूँ, तुरंत ही। आ! हलाल होते बकरे की तरह चीखा इंस्पेक्टर धनुष, और फिर वह जा रहा है, रोको उसे। कोई ज़रूरत नहीं, वह वर्तमान के साथ पिछले कई सालों की बातों को भी भूल गया है। फ्लैशबैक में पहुंच गया वह। तुम्हारे साथ साथ जल्दी सारी दुनिया इस बात को मान जाएगी। सभी मुंह बाए फ्लैशबैक के चमकते चेहरे को देख रहे थे, जबकि इंस्पेक्टर धनुष, अरे इधर कहाँ से आ रहे हो इंस्पेक्टर? ये एयरबेस है, यहाँ प्रवेश वर्जित है, आम लोगों के लिए भी और पुलिस वालों के लिए भी। ऐ, आ! उस अप्रत्याशित हमले ने दोनों सुरक्षा कर्मियों को कुछ समझने से पहले ही बेहोशी की गोद में पहुंचा दिया और इंस्पेक्टर धनुष बिना रोके टोके आगे बढ़ा। एक प्लेन में बैठ चुका था और घर्र प्लेन को स्टार्ट कर उसे हवा में उड़ा चुका था, लेकिन उस प्लेन को उड़ाने वाला दिल्ली पुलिस का सिपाही था, भारतीय वायुसेना का ट्रेंड पायलट नहीं। यह घटना दिल्ली में एक बड़ी दुर्घटना का कारण बनने जा रही थी। एक मुसीबत तेजी से दिल्ली की तरफ बढ़ रही थी और दिल्ली वासी इससे बेखबर थे। शायद नहीं, एक दिल्लीवासी इस मुसीबत से खबरदार था और वह खबरदार दिल्लीवासी था परमाणु। उफ, इस प्लेन ने नींद के आगोश में सोए सैकड़ों दिल्ली वासियों को मौत के आगोश में पहुंचा दिया होता। पहले इसे सुरक्षित स्थान पर उतारता हूँ और फिर पता करता हूँ कि क्या हुआ इसके पायलट को। ओह, पायलट को देखकर परमाणु की आंखें विस्फारित होकर रह गई थी, क्योंकि पायलट था उसका जाना पहचाना। इंस्पेक्टर धनुष, तुम इस प्लेन को उड़ा रहे थे इंस्पेक्टर धनुष? मेरा नाम धनुष ज़रूर है, लेकिन उस, लेकिन मैं इंस्पेक्टर नहीं, जूनियर फ्लाइट लेफ्टिनेंट धनुष हूँ और मैं अपने सीनियर्स की देख रेख में फ्लाइंग टेस्ट दे रहा हूँ। पता नहीं एकाएक क्या हुआ, प्लेन मेरे कंट्रोल से बाहर कैसे हो गया। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर हो, पायलट नहीं।
तुम ज़रूर उस प्लेन को गैर कानूनी ढंग से चला रहे थे, तभी जूनियर लेफ्टिनेंट पायलट होने का नाटक कर रहे हो। You bloody civilian. What do you mean, मैं नाटक कर रहा हूँ? You bloody civilian, कौन हो तुम? तुम कोई बदमाश लगते हो जिसने अपने आप को नकाब के पीछे छिपा रखा है। कमाल है, ये अपने आप को सिपाही की जगह फौजी कह रहा है और साथ ही मुझे भी नहीं पहचान रहा। कुछ गड़बड़ है, मुझे इसका पता लगाना होगा और ऐसा करने के लिए मुझे पहले इसे परमाणु रस्सी से बांधना होगा, वरना ये मुझ पर हमला कर देगा। अरे थोड़ी ही देर में तुम सबने इस बदमाश का साथ देकर एक जूनियर फ्लाइट लेफ्टिनेंट को यहाँ कैद कर रखा हुआ है। मैं तुम सबका कोर्ट मार्शल करवा दूंगा। अच्छा खासा इंस्पेक्टर धनुष अपने आप को एयरफोर्स का पायलट कैसे समझने लगा? इसका जवाब मेरे पास है परमाणु, इंस्पेक्टर धनुष की इस रिकॉर्ड फाइल में। रिकॉर्ड फाइल का एक एक शब्द हैरत में डाल देने वाला था। आज से बारह साल पहले और दिल्ली पुलिस में आने से पूर्व धनुष एयरफोर्स में junior flight junior flight lieutenant के पद पर ट्रेनिंग के लिए भर्ती हुआ था। कुछ दिन ट्रेनिंग के बाद उसे अपने माँ बाप की मृत्यु के कारण एयरफोर्स छोड़नी पड़ी और फिर दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर के पद पर भर्ती हुआ। ओ ओ माय गॉड, इस रिकॉर्ड फाइल से एक ही बात साबित होती है कि इंस्पेक्टर धनुष का दिमाग आज से बारह साल पीछे चला गया। यस परमाणु, और ऐसा कैसे हुआ हमें ये पता लगाना है। हाँ डॉक्टर, ये तो पता लगाना ही होगा क्योंकि मुझे इसके पीछे कोई ज़बरदस्त मिस्ट्री छिपी दिखाई दे रही है। नव भारत, राज टाइम्स, मीडिया जगत के लिए यह खबर ज़बरदस्त मसाला थी और अपराध जगत के लिए सनसनीखेज खोज। कोई आदमी चुटकियों में बारह साल पीछे पहुंच सकता है। अगर ये सब मैंने अपनी आंखों से न देखा होता तो मैं कभी इस बात पर यकीन नहीं करता। You are great flashback. ये तो कुछ भी नहीं, फ्लैशबैक चाहे तो अपने शिकार को उस फ्लैशबैक में भी पहुंचा सकता है जब जब वह निप्पल से दूध पीता था। तुम हमारा गैंग किलर ग्रुप क्यों नहीं ज्वाइन कर लेते? फ्लैशबैक इस शहर में कोई गैंग ज्वाइन करने नहीं, धंधा करने आया है, इसलिए फ्लैशबैक की सेवा हर उस गैंग के लिए है जो उसे कीमत देगा। अगर इस शहर में मेरा धंधा नहीं चलेगा तो मैं कोई दूसरा शहर देखूंगा। इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्लैशबैक। देश की राजधानी होने के साथ साथ ये शहर अपराधियों की राजधानी भी है। यहाँ तुम्हारा धंधा दिन दूनी रात चौगनी तरक्की करेगा। देखेंगे देखेंगे। देख तो परमाणु और इंस्पेक्टर विनय भी रहा था। तुम्हारे धनुष सरजी की हालत का जिम्मेदार कोई अपराधी हो सकता है हवलदार बाण। क्या तुम मुझे बता सकते हो आजकल इंस्पेक्टर धनुष किस केस पर काम कर रहे थे? पक्का तो कुछ नहीं कहा जा सकता सर जी, लेकिन कल धनुष सर जी के मुंह से मैंने किलर ग्रुप के बारे में सुना था। अब ये किलर ग्रुप क्या है और कहाँ पाया जाता है ये अपने को भी नहीं मालूम। कोई बात नहीं, ये मैं मालूम कर लूँगा। किलर ग्रुप, मुझे इस शहर में सक्रिय किसी किलर ग्रुप तक पहुंचना होगा और ये काम जल्दी से जल्दी सिर्फ परमाणु कर सकता है। शहर भर के अपराधियों में खलबली मचाकर वह जल्दी सफल हुआ। मैं, मैं बताता हूँ, वह ग्रुप दुबई में बैठे दाऊद के इशारे पर काम करता है और उसे एक बहुत पहुंचा हुआ नेता संचालित करता है। मैं मैं उस नेता को नहीं जानता, लेकिन उसके अड्डे को जानता हूँ।
वह तेज़ी से किलर ग्रुप के अड्डे के बारे में बताता चला गया। परमाणु को किलर ग्रुप के अड्डे पर पहुँचने में ज़्यादा देर नहीं लगी। परमाणु, यहाँ? आ! तुम्हारी किस्मत से ये ऐशो आराम मिटाकर जेल की कोठरी लिखने के लिए, और तुम्हारे साथ वहाँ तुम्हारा वह सफ़ेद पोश बॉस भी जाएगा, जो खद्दर तो पहनता है, मगर खुददार नहीं है। लेकिन पहले तुम मुझे बताओगे कि तुमने इंस्पेक्टर धनुष के साथ क्या किया। आह, हमने उस इंस्पेक्टर के साथ कुछ नहीं किया, जो कुछ किया फ्लैशबैक ने किया। फ्लैशबैक? ये फ्लैशबैक कौन है? हम उसके बारे में कुछ नहीं जानते। वह अचानक आया और इंस्पेक्टर धनुष पर कुछ किरणें छोड़कर गायब हो गया। हमारे बॉस नेता लाल कृष्ण वर्मा को उसके बारे में पता है। वे कल ही उससे मिलकर आए थे। नेता लाल कृष्ण लाल कृष्ण वर्मा? ओ, इतना प्रसिद्ध नेता देश के गद्दारों से मिला हुआ है। मैंने आपको शराफत से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, अब तो आप मुझे ज़्यादा नहीं मारोगे ना परमाणु जी? नहीं, ज़्यादा नहीं मारूँगा, लेकिन तुम्हें बेहोश करने के लिए तुम्हारे थोबड़े पर ये लात रसीद करना मेरी मजबूरी है। थाड़! पुलिस ने इन सबको संभाल लिया है, लेकिन अभी मुझे चैन से नहीं बैठना, क्योंकि अभी मुझे नेता लाल कृष्ण वर्मा को ढूंढना है और फिर उससे पता लगाना है कि ये फ्लैशबैक कौन है और कहाँ मिलेगा। परमाणु को जिन दो अपराधियों की तलाश थी, वे दोनों एक ही जगह मौजूद थे। तबाह कर दिया परमाणु ने मुझे, तबाह कर दिया। इंस्पेक्टर धनुष को तुमने फ्लैशबैक में पहुंचाकर मुझे जो फ़ायदा किया था, परमाणु ने उसे चौपट कर दिया। मेरी मानो तो अब तुम इस शहर से अपना बोरिया बिस्तर समेट कर खिसक जाओ। परमाणु इस केस पर सक्रिय हो चुका है। अब तुम्हारी दाल शहर में निकलने वाली। तुम्हारे सारे धंधे को चौपट करके परमाणु तुम्हें जेल में पत्थर तोड़ने के धंधे पर लगा देगा। कुछ नहीं होगा, मैं परमाणु को ही खत्म कर दूँगा। मुश्किल है, बहुत मुश्किल है परमाणु को खत्म करना। दुनिया के बड़े बड़े धुरंधर खलनायकों को पानी पिला दिया उसने। ऐसा? फिर तो परमाणु को पानी पिलाने में बहुत मज़ा आएगा, लेकिन उससे पहले मुझे तुम्हारा इंतज़ाम करना है, क्योंकि परमाणु और पुलिस दोनों तुम तक पहुँच गए और तुम्हारी वजह से वे कभी भी मुझ तक पहुँच सकते हैं। ओ आह! फ्लैशबैक की किरणों ने उसके दिमाग को कई साल पीछे पहुँचा दिया। साहब जी, जल्दी बताइए झाड़ू कहाँ है, क्योंकि मुझे आपका दफ्तर साफ करने के बाद मोहल्ले की नालियाँ भी साफ करनी है। इसका इंतज़ाम हो गया। अब मुझे परमाणु का इंतज़ाम करना और उसके लिए मुझे पता करना होगा कि कौन कौन परमाणु के दुश्मन है और कौन कौन दोस्त। फ्लैशबैक परमाणु के बारे में जानने में जुट गया था और परमाणु फ्लैशबैक के बारे में जानने में जुटा हुआ था। नेता लाल कृष्ण वर्मा ही मुझे फ्लैशबैक तक पहुंचा सकता है, लेकिन वह भी गधे की सींग की तरह गायब है। हर संभावित स्थान पर मैं उसे तलाश कर चुका हूँ, लेकिन वह मिल ही नहीं रहा। अरे वह कौन है? वह तो नेता लाल कृष्ण है, लेकिन वह सड़क पर झाड़ू क्यों लगा रहा है? उसके पास पहुंचते ही कारण परमाणु के सामने आ गया। सरकारी ड्यूटी से छुट्टी मारकर मैं आपके घर में भी झाड़ू मार सकता हूँ, लेकिन पूरे बीस रुपये लूँगा। ओ, ये क्या बक रहा है? यही इसकी सच्चाई है परमाणु जी। कुछ समय पहले ये सड़क पर झाड़ू ही लगाता था, झाड़ू लगाते लगाते ही नेता बन गया। लगता है अपना गुजरा कल इसे फिर याद आ गया। लेकिन परमाणु के मस्तिष्क में विस्फोट किया था उन शब्दों ने। गुजरा हुआ कल? ओह, फ्लैशबैक ने इसे भी अपना शिकार बना लिया। बहुत चालाक है वो।
लेकिन वह ज़्यादा समय तक मेरे यहाँ से बच नहीं सकता। मैं उस तक पहुँच जाऊँगा। परमाणु से पहले फ्लैशबैक उस तक पहुँचने जा रहा था। प्रलयंकारी हथियारों और शक्ति, शक्तियों से लैस हज़ारों खलनायकों को परमाणु ने हरा दिया है। मैं अपना नाम इनमें शामिल नहीं कराना चाहता, इसलिए इसका एक ही तरीका है। खट! मुझे परमाणु से सीधा ही नहीं भिड़ना, उसके लिए मुझे मोहरों को तलाशना होगा, और वे मोहरे ऐसे होंगे जिनके बारे में परमाणु सोच भी नहीं सकता कि वे उसकी मौत बन सकते हैं। परमाणु के दोस्तों में से एक, शैली, जिसे वक्त, हालात और दुनिया ने मैडम कोल्ड बनाकर मानवता की बहुत बड़ी दुश्मन बनने के लिए विवश कर दिया था, लेकिन परमाणु के प्रयासों ने उसे एक बार फिर शैली बना डाला, जिसे मानवता से प्यार है और जो अपने इस प्यार को दूसरों पर निछावर कर रही है। उफ, आज फिर आपने अपने आप को गंदा कर लिया। चलो मैं आपको नहला कर लाऊं। सिस्टर, बच्चों के लिए डोनेशन देने के लिए कोई आपसे मिलना चाहता है, उन्हें ऑफिस में बिठाओ, मैं अभी आती हूँ। जल्दी। Good afternoon sir, my name is Shaili. मैं जानता हूँ, लेकिन मुझे शैली की नहीं, शैली में छिपी हुई मैडम कोल्ड की ज़रूरत है। ओ! फ्लैशबैक के हाथों में फिट यंत्र से फ्लैशबैक किरणें निकलकर शैली के मस्तिष्क से टकराई और इसी के साथ वक्त ने दौड़ लगा दी गुजरे हुए कल की तरफ, जहाँ वक्त मानो ठहर गया था। मैडम कोल्ड के हाथों से निकली बर्फीली तरंगों के प्रभाव से ठहरे शहर के ट्रैफिक की तरह, और यह दृश्य परमाणु के लिए आश्चर्यजनक था। इम्पॉसिबल, इस चौराहे की भागती जिंदगी बर्फ में जाम होकर रह गई है। ऐसा तो तभी हो सकता है जब सक्रिय हो जाए मैडम कोल्ड। ओ नो, शैली रुको, ये तुम क्या कर रही हो? परमाणु, दुनिया से धोखा खाकर शैली मर चुकी है। अब तो सिर्फ वह मैडम कोल्ड जिंदा है जो इस दुनिया को अपनी ठंडी आग में जला देगी, जिसमें बेवफाई बेवफाई भरी हुई है। इस बेवफा दुनिया को रुक ही जाना चाहिए। जैसे मैंने पहले तुम्हारे मंसूबों को सफल नहीं होने दिया, वैसे भी वैसे ही आज भी नहीं होने दूंगा। ओह, अगर शैली को एकाएक क्या हुआ? क्यों ये एक बार फिर मैडम कोल्ड बन गई है? ओह, कहीं प्रोफेसर सुदेश सेरा ने फिर इससे बेवफाई करके इसे मैडम कोल्ड बनने के लिए मजबूर तो नहीं कर दिया? खैर, कारण जो भी हो, इसका पता मैं बाद में लगाऊंगा। पहले मैडम कोल्ड के घातक प्रहारों से खुद बचूं और इस शहर को बचाऊं। उफ, मैडम कोल्ड का गुस्सा सातवें आसमान पर है, इसलिए इस तरह मैं ना तो खुद ज़्यादा देर तक बचा सकता हूँ और ना इस शहर को। कोई ज़बरदस्त तरीका ढूंढना होगा। लेकिन क्या? परमाणु चिंता में मग्न था और फ्लैशबैक खुशी से भरे अटास लगा रहा था। हा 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 हा। मेरी किरणों के जाल में फंसकर फ्लैशबैक में पहुंची मैडम कोल्ड्स सारी दुनिया के साथ साथ परमाणु को भी अपना दुश्मन समझ रही है, लेकिन मुझे दुनिया से मतलब नहीं। मुझे तो सिर्फ इस बात का इंतज़ार है कि मैडम कोल्ड कब मौत के घाट उतारती है परमाणु को। हा हा हा। अरे ये क्या, ये परमाणु क्या कर रहा है? परमाणु जो कर रहा था मैं मैडम कोल्ड की समझ में भी तब तक नहीं आया जब तक उसका परिणाम सामने नहीं आ गया। ओह, पावर भट्टी की चिमनी को नीचे की तरफ मोड़कर तू मेरी ठंडी आग में फंसे लोगों को बचाने की कोशिश कर रहा है।
जब तक मैं यहाँ हूँ, तू ऐसा नहीं कर पाएगा। ठीक कहा तुमने, इसलिए मैं अब तुम्हें यहाँ रहने नहीं दूँगा। मैं तुम्हें यहाँ से दूर ले जाऊँगा और तुम्हें शैली बनने के लिए मजबूर भी कर दूँगा। और मेरे शरीर पर मौजूद एस्बेस्टस की पोशाक आग को मेरे शरीर तक नहीं पहुँचने देगी। और ऐसा मैंने आग की सहायता से मैडम कोल्ड को वापस शैली बनाने के लिए किया है। लेकिन यह तरीका तभी फ़ायदेमंद साबित होगा जब मैं मैडम कोल्ड को देर तक पकड़े रहूँगा। ओह! ये दहकती आग तेरी ठंडी आग को जल्दी शांत कर देगी। आई! मैडम कोल्ड, ओह! ऐसा नहीं होगा मैडम कोल्ड, ऐसा नहीं होने देगी। ओह ओह, अपनी बची कुची शक्ति का प्रयोग शानदार ढंग से करके मैडम कोल्ड ने मेरे शरीर पर लगी आग को बुझा दिया। अरे, अब क्या कर रही है ये? तेरी ये बेल्ट तेरी बहुत बड़ी ताकत है और तेरी इस बेल्ट की ताकत निश्चय ही इसमें लगी बैटरी होगी। मेरा ये वार उस बैटरी को कुछ देर के लिए ठंडा करेगा और मुझे तुझसे छुटकारा दिलाएगा। ओ नो! परमाणु के पास न समझने का समय था और न संभलने का, क्योंकि उसके पास बेल्ट को पावर देने वाली बैटरी पर काबू पाने का कोई ज़रिया नहीं था। जबकि मैडम कोल्ड के पास उसका वह क्रोध था, जिसके बल पर उसने अपनी शक्तियों पर काबू भी पाया और खुद को संभाला भी। फ्लैशबैक को ऐसा लगा मानो कोई बड़ा खजाना उसके हाथ लगता लगता रह गया। ओह, परमाणु को मौत के मुँह में पहुंचाते पहुंचाते न जाने कहाँ भाग गई शैतान की खाला। थोड़ी देर और रुककर परमाणु पर वार कर देती तो उसका क्या जाता? खैर, उसके जाने का मतलब ये नहीं है कि वह चुप बैठ जाएगी। निश्चय ही वह वापस लौटने की तैयारी कर रही होगी। फ्लैशबैक का सोचना एकदम सही था। सचमुच वापस लौटने की तैयारी कर रही थी मैडम कोल्ड। इस सारे शहर को, इस सारी दुनिया को मुझे अपने प्रतिशोध की आग में जलाना है और परमाणु इसमें बहुत बड़ी रुकावट है। परमाणु को रोकने के लिए मुझे उस प्रोफेसर सुदिश शेरा के प्रयोग का सहारा लेना होगा, जिसकी बेवफाई ने मुझे मैडम कोल्ड बना डाला और बेवफा सुदिश शेरा का वह प्रयोग है आइसोगन। इधर परमाणु भी अपनी तैयारी में कोई कसर नहीं छोड़ रहा था। आखिर वो कौन सा कारण है जिसने शैली जैसी साधारण युवती को एक बार फिर मैडम कोल्ड बनने के लिए मजबूर कर दिया? और इस कारण को ढूँढने के लिए मुझे तुरंत ही मिलना होगा। शैली उर्फ़ मैडम कोल्ड के प्रेमी प्रोफेसर सुदिश सेरा से। ये ये तुम क्या कह रहे हो? शैली एक बार फिर मैडम कोल्ड बन गई? मेरी बेवफाई के कारण? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? मैं तो उसे अपनी जान से ज़्यादा प्यार देता हूँ। वर्षों से हमारे बीच तो तू तू मैं मैं भी नहीं हुई। ऐसा है तो वह क्यों तुम्हारी बेवफाई का वास्ता दे रही है? वह क्या कारण है जिसके पीछे वह सारी दुनिया को बेवफा बेवफा कहकर उसे शमशान बनाने पर तुली है? ओ गॉड, ओ माय गॉड। शैली के मैडम कोल्ड बनने का कारण है फ्लैशबैक, यानी उसका दिमाग उस समय में पहुँच गया जब तुम, जब वह तुम्हें बेवफा समझकर विनाश पर उतारू हो गई थी। तुम क्या कह रहे हो, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। परमाणु ने समझाया तो चींटियाँ सी रेंगने लगी प्रोफेसर सुदिश सेरा के शरीर में। क्या ऐसा भी हो सकता है? हो रहा है। फ्लैशबैक नामक एक शैतान ऐसा कर रहा है और उसका जीता जागता सबूत है मैडम कोल्ड। ओह, ये क्या हुआ? एक एक ठंड कैसे बढ़ने लगी?
बाहर कुछ गड़बड़ है। बाहर उन्हें जो गड़बड़ दिखाई दी वो रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। हा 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 हा। अब तक मैं अपनी आग से तुम्हें सिर्फ़ ऊपर से जला रही थी, लेकिन अब मेरी ठंडी आग तुम्हें ऊपर से नहीं, अंदर से जलाएगी। ये बढ़ती ठंड पहले तुम्हारे शरीर से बढ़ते बहते लहू को जमाएगी और फिर शरीर के दूसरे हिस्सों को। और अब परमाणु तुम्हें किसी भी तरह नहीं बचा पाएगा, किसी भी तरह नहीं। हा हा हा। उफ, मैडम कोल्ड फिर आ चुकी है, लेकिन इस बार वह हाथों में थमी गन से वार कर रही है। गन? ओ माई गॉड, उसके हाथ में तो वह आइसो गन है जिसका फॉर्मूला मैंने उसे सात आठ साल पहले बताया था। वह आइसो गन बनाने में सफल हो गई है। उफ, क्या बला है ये आइसो गन? बला नहीं, परले है आइसो गन। इसका निर्माण मैं देश के दुश्मनों के लिए करने वाला था, क्योंकि उससे निकलने वाली कोल्ड किरणें इंसान को पलक झपकते ही जमा देती हैं। अगर शैली उस गन की किरणों से सारे शहर को जमाने की कोशिश करने की बजाय उन सारी किरणों का प्रहार एक ही बार में इस इलाके पर करती तो दस सेकंड में इस इलाके के योग्य लोग क्या पत्थर भी जम गए होते। वैसे पूरे शहर को भी जमने में कुछ ही मिनट लगेंगे। मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। तुम उसे ऐसा करने से नहीं रोक सकते, क्योंकि उसके पास आसपास का टेम्परेचर शून्य से इतना कम है कि ऐसे में उसकी तरफ़ बढ़ने वाली हवा भी जम रही है। उफ, इसका मतलब मैं छोटा होकर या ट्रांसमिट होकर भी उस तक नहीं पहुँच सकता। बिल्कुल, ऐसा करना हंड्रेड परसेंट मौत के मुँह में छलांग लगाने जैसा है। नहीं, इस गन को शैली के हाथ से छुड़ाने के सिवा और कोई रास्ता नहीं है। तुम उस आइसो गन के आविष्कारक हो, क्या तुम्हारे पास उसका कोई तोड़ नहीं? नहीं, इस गन को शैली के हाथ से छुड़ाने के सिवा और कोई रास्ता नहीं है। एक रास्ता है, मैं मौत के मुँह में छलांग लगाऊँगा और तुम्हें उसमें मेरी मदद करनी होगी प्रोफेसर शेरा के रूप में नहीं, वृक्षा के रूप में। क्या मतलब? सब समझ जाओगे, मेरी बात गौर से सुनो। और इधर परमाणु ने सब कुछ सुनने के बाद, ओ माई गॉड, तुम एक ऐसा जुआ खेलने जा रहे हो परमाणु जिसमें ज़िंदगी की हार के सिवा तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। मुझे इस तरह मिलने वाली मौत भी मंजूर है, इसलिए अब तुम वृक्षा बनने में देर मत करो प्रोफेसर। इधर प्रोफेसर सुदिश सेरा वृक्षा में बदला। प्रोफेसर सुदिश सेरा ही वृक्षा ये जानने के लिए पढ़े पूर्व प्रकाशित कॉमिक वृक्षा, जो आपको परमाणु की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और इधर परमाणु ने अपने आप को छोटा करना शुरू कर दिया। पेड़ की जो खोखली जड़ मुझे चाहिए वह तुम्हें मिल भी जाएगी और वह वैसा भी कर देगी जैसा मैं चाहता हूँ। आसपास मौजूद बहुत से वृक्षों की जड़ें इतनी खोखली हैं कि तुम्हारे काम आ सकती हैं। और रही उस जड़ के द्वारा बर्फ़ के उस खंभे को फोड़ने की बात, तो वृक्षा के इशारे पर जड़ तोप से निकले गोले की तेज़ी से बढ़ेगी और तोप की तरह और सॉरी तीर की तरह बर्फ़ के मोटे खंभे को भेद कर उसमें ऊपर की तरफ़ बढ़ती चली जाएगी। बाकी तुम देखो, अब तुम जो चाहते हो वो कर सकते हो या नहीं, वो मैं कर लूँगा। तुम इस जड़ में मेरे घुसने का रास्ता बनाओ। <clears throat> तुरंत ही परमाणु खोखली जड़ में घुस गया और इसी के साथ ही उसका एक अनोखा सफ़र शुरू हो गया। बर्फ़ के खंभे के बीच में से फोड़कर ऊपर बढ़ती इस खोखली जड़ के बीच से होकर मैं उस भयंकर जमा देने वाली ठंड से सेफ़ हूँ जो वातावरण में फैली हुई है। अब मैं बिना जमे मैडम कोल्ड तक पहुँच सकता हूँ।
लेकिन उस तक पहुंचकर उसके हाथ से गन को छुड़ाना क्या इतना ही आसान है जितना मैं सोच रहा हूँ? काम बहुत बहुत मुश्किल था और अचानक सतर्क उठी मैडम कोल्ड की सतर्कता ने उस काम को और भी ज़्यादा मुश्किल बना दिया था। ओह! लेकिन जो अंतिम समय तक साहस और प्रयासों का दामन नहीं छोड़ते उनके लिए मुश्किल काम को आसान बना लेना मुश्किल नहीं होता। उफ, मैडम कोल्ड के हाथों से आइसोगन ही नहीं छूटी, उसके दिमाग से होश का दामन भी छूट गया। धड़ाक! बस ये आखिरी हरकत थी जो परमाणु के शरीर ने की और फिर वह बर्फ़ का पुतला बनकर नीचे आ गिरा। धड़ाक! लेकिन वातावरण से मैडम कोल्ड के कहर का शिकंजा हट चुका था, इसलिए उस हालत में अब न परमाणु अधिक देर तक रहने वाला था और न दूसरे। और इस दृश्य ने फ्लैशबैक की दिमाग की नसों को हिलाकर रख दिया। मैडम कोल्ड ने परमाणु को मौत के आगोश में पहुंचा ही दिया था, लेकिन दाद देनी होगी परमाणु की, जिसने अपने आप को बचा लिया। लेकिन इस तरह उसने और भी दर्दनाक मौत से मरने का इंतजाम कर लिया है, क्योंकि अब मैं परमाणु के जिस दोस्त को उसका दुश्मन बनाने जा रहा हूँ वो मौत का ऐसा तूफान है जो परमाणु की ज़िंदगी को तिनके की तरह उड़ाकर ले जाएगा। और उस तूफान का नाम है टाइफून, जो आजकल अपने सामान्य रूप में अपने बच्चों के साथ सुखी जीवन बिता रहा है, लेकिन मुझे अपनी फ्लैशबैक किरणों से उसके जीवन के सुख को आग लगानी है ताकि वह बन जाए टाइफून, मौत का ऐसा तूफान जो इस शहर के चप्पे चप्पे को तबाही का नज़ारा दिखाने के लिए बेताब उठे, और ऐसा वह तब तक करता रहे जब तक उसकी तबाही से भरी बाहों में सिमटने के लिए परमाणु ना आ जाए। आ गया परमाणु, आ गया, अब उसकी मौत आएगी। हा हा हा। यह परमाणु के मस्तिष्क को हिला देने वाली एक और घटना थी। उफ, मैडम कोल के बाद अब फ्लैशबैक ने टाइफून को अपना निशाना बनाया और टाइफून अपने क्रोध के तूफान में शहर को ठीक आज से पाँच साल पहले की तरह ही जलमग्न कर देने पर उतारू है। मुझे अपने आप को रास्ते से हटाकर उफ, पत्थरों तक में छेद कर देने वाले पर पानी की उस धार से परमाणु ने खुद को ट्रांसमिट होकर बचाया, लेकिन टाइफून ने टाइफून ने रिफॉर्म नहीं होने दिया उसे। ये धारें तेरे शरीर के कणों को बहुत दूर बहा कर ले जाएंगी। परमाणु, टाइफून ने परमाणु के शरीर के कणों को बिखेर दिया और परमाणु के इस बिखराव के साथ ही टाइफून के हाथों उसे खत्म करवाने की मेरी योजना सफल हो गई। अब परमाणु का फिर से जुड़ जाना असंभव है, क्योंकि टाइफून का तूफान परमाणु के कणों को न जाने कहाँ कहाँ बहा कर ले गया होगा। हा हा हा। फ्लैशबैक की ये बात सही थी कि परमाणु के शरीर के कण न जाने कहाँ कहाँ बह रहे थे, लेकिन फ्लैशबैक की दूसरी बात सही नहीं थी, क्योंकि परमाणु के शरीर के कणों का जुड़ना असंभव नहीं था, क्योंकि एक दूसरे की तरफ भाग रहे थे परमाणु के शरीर के कण और दोबारा परमाणु को रिफॉर्म कर रहे थे। उफ, अगर प्रोफेसर ने शरीर के कणों में एक दूसरे की तरफ आकर्षित होने की ज़बरदस्त क्षमता नहीं भरी होती तो आज टाइफून ने मुझे सदा के लिए ख़त्म कर दिया था। टाइफून का कहर इस शहर को तेज़ी से तबाही के कगार की तरफ खींचता ले जा रहा है। मुझे उसे रोकना होगा और उसे रोकने का सबसे अच्छा साधन है उसके ये बच्चे। अपने फ्लैशबैक में वह इन्हीं को तलाश करने के लिए टाइफून बना हुआ है। इनकी मदद से एक बार पहले भी मैं टाइफून को शांत कर पापा, रुक जाइए, चुका हूँ। प्लीज़ इस तबाही को रोक दीजिए पापा। टाइफून के बच्चों की मदद से टाइफून ने जो चमत्कार कुछ साल पहले अंजाम दिया था, उसे वह आज नहीं दोहरा पाया। ओ नो, ये क्या हो रहा है? टाइफून ने तो उन बच्चों पर ही वार करने को उतारू है। उफ, वह अपने बच्चों को ही मार डालना चाहता है। क्या हुआ है उसे? वह अपने बच्चों को पहचान क्यों नहीं? ओह, टाइफून बच्चों को पहचानेगा कैसे? वह तो कई साल पीछे के उस फ्लैशबैक में जब ये बच्चे मासूम हुआ करते थे, आज की तरह किशोर नहीं। यानी इनकी मदद से टाइफून को रोकने का आइडिया अब कैंसिल। मुझे कुछ और सोचना होगा, लेकिन क्या? आखिर मैं ऐसा क्या सोचूं जो उस तूफान को शांत कर दे? ओह, पानी तो एक ही अवस्था में शांत होता है, बर्फ़ की यानी जमने की अवस्था में, और टाइफून और इसके पानी को जमाने का एक ही साधन है मेरे पास, मैडम कोल्ड की ये आइसोगन, जिससे निकलने वाली कोल्ड किरणों की थोड़ी सी मात्रा भी तबाही मचाते इस पानी को भी जमाने के लिए काफ़ी होंगी, और टाइफून को भी। टाइफून के जमकर शांत होने के बाद ही चैन की सांस ली परमाणु ने। मैडम कोल्ड को बेहोश करने के बाद आगे टाइफून भी फिलहाल कुछ भी करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन यह समस्या का स्थायी नहीं, हल नहीं है, क्योंकि होश में आने के बाद मैडम कोल्ड और आज़ाद होने के बाद टाइफून फिर मुझसे दुश्मनी निकालने के लिए दिल्ली को तबाह करना शुरू कर देंगे। इसका तो एक ही हल है, इन दोनों को फ्लैशबैक से वर्तमान में ले आना, और ये काम वही कर सकता है जिसने इन्हें फ्लैशबैक में पहुंचाया है। लेकिन वह ऐसा करेगा क्यों? एक रास्ता है, लेकिन वह तभी कारगर सिद्ध होगा जब फ्लैशबैक सीधा मुझे अपना निशाना बनाए। क्या ऐसा होगा? संयोग से वैसा ही होने जा रहा था जैसा परमाणु सोच रहा था। टाइफून और मैडम कोल्ड दोनों को कोमा में पहुंचाकर परमाणु ने मेरे दो मोहरों को पीट डाला है। क्या दूसरे खलनायकों की तरह मैं भी परमाणु से नहीं जीत सकता? तो क्या मुझे सचमुच इस शहर से अपना बोरिया बिस्तर समेट कर चले जाना चाहिए? नहीं, अगर मैंने ऐसा किया तो मेरा सारा धंधा चौपट हो जाएगा। मैं परमाणु से डर कर भाग गया तो ये बात सारी दुनिया में फैल जाएगी। कोई घास भी डालने नहीं आएगा मुझे, इसलिए मेरे लिए परमाणु को हराना बहुत ज़रूरी है। और अब मैं ऐसा तभी कर सकता हूँ जब मैं खुद परमाणु से टकराऊँ। कुछ साल पहले इस आदमी पर हथौड़ा मारकर लोगों का सिर जो फोड़ने का जुनून सवार हो गया था। इसने कईयों के सिर फोड़कर उन्हें गंभीर रूप से घायल भी किया। बाद में इसे पकड़कर पागल खाने में भर्ती करवा दिया गया, जहाँ ये ठीक हो गया। फिर अपना पुश्तैनी लोहार का धंधा करने लगा। लेकिन ये मुझे लोहे पर हथौड़ा चलाता अच्छा नहीं लग रहा। इसे तो हथौड़ा लोगों पर ही चलाना चाहिए, क्योंकि ऐसा होगा तभी दिल्ली की सड़कों पर आतंक फैलेगा, और आतंक फैलेगा तो आएगा दिल्ली का रक्षक परमाणु। परमाणु आ गया, बस मुझे इसी पल का इंतज़ार था। था अब उसे मेरा शिकार बनने से कोई नहीं रोक सकता। आह! जैसे ही परमाणु का शरीर उन किरणों से नहाया, वैसे ही अटास कर उठा फ्लैशबैक। हा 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 हा। परमाणु मेरा शिकार बन गया। वह उस बिल्डिंग के पीछे जाकर गिरा है। मुझे उसे जाकर देखना चाहिए। परमाणु अभी तक संभल नहीं सका था। पता नहीं उस पर फ्लैशबैक किरणों का असर हुआ भी होगा या नहीं। अपनी किरणों पर फ्लैशबैक का जो संशय था वह अगले ही क्षण दूर हो। नमस्ते अंकल। अंकल, वाह, मेरा काम हो गया। परमाणु फ्लैशबैक में पहुंच ही गया। <laughs> आप तो आप तो क्या हुआ अंकल, आप इस तरह हंस क्यों रहे हैं? फ्लैशबैक के ठहाकों पर ब्रेक लगी। खुशी से चहका हुए। हमें कुछ नहीं हुआ बेटा, हम तो आपको देखकर हंस रहे थे। आप बहुत दिनों के बाद मिले हो ना। अच्छा बेटा, आपका नाम क्या है?
बीनू, क्या आप हमें चॉकलेट खिलाएँगे? क्यों नहीं, हम तुम्हें एक नहीं ढेर सारी चॉकलेट खिलाएँगे, लेकिन इसके लिए आपको हमारे साथ चलना होगा। मम्मी तो नहीं मारेंगी? नहीं, उन्हें हम समझा देंगे। आओ, आप हमें गोदी में उठाइए ना अंकल। तुम समझदार बच्चे हो और समझदार बच्चे अंकल की गोदी में नहीं, अपने पैरों पर चलते, अंकल की उंगली पकड़कर। अच्छा, तो फिर हम भी आपकी उंगली पकड़ कर चलते हैं। चलिए। दिल्ली का रक्षक देश का एक ऐसा प्रसिद्ध सुपर हीरो किसी मासूम बालक की तरह एक अपराधी की उंगली पकड़कर उसके साथ जा रहा था, क्योंकि उसका मस्तिष्क उस फ्लैशबैक में पहुँच गया था जब वह चार साल का बच्चा था और परमाणु को वहाँ पहुँचाने वाला था। वह फ्लैशबैक जो इस समय दुनिया भर के माफिया सरगनाओं के बीच में मौजूद था। फ्लैशबैक टॉप माफिया बॉसों का स्वागत करता है और समय न खराब करते हुए आप सबको दिखाता है अपना एक ऐसा कारनामा जिसे देखकर आप सबकी आंखें हैरत से फट जाएंगी, रोमांच की अधिकता से आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लीजिए साहिबान, आपके सामने पेश है वह नज़ारा जिसे आठवें अजूबे से भी बड़ा अजूबा कह सकते हैं। जिज्ञासा से भरी सभी की निगाहें उधर उठ गईं जिधर पर्दा हट रहा था और नज़र आ रहा था परमाणु। हैरत के स्थान पर माफिया बॉसों की आंखों में भय बढ़ता चला गया और इससे पहले कि डर के मारे कई माफिया बॉस भाग खड़े होते, फ्लैशबैक की आवाज़ एक बार फिर गूंजी। आपको जो नज़र आ रहा है वह शत प्रतिशत परमाणु ही है, लेकिन इस परमाणु का दिमाग आज से आज के परमाणु का नहीं है, बल्कि आज से कई साल पहले के उस चार वर्षीय बच्चे का है जिस पर मेरा पूरा अधिकार है और इस अधिकार को मैं बेचना चाहता हूँ उसे जो मुझे सबसे ज़्यादा कीमत देगा। अब देखना यह है कि आप में से वो कद्रदान कौन होगा। मैं ब्रुनेई के सुल्तान अबू बिन गदर गदरई के सिवा वो कद्रदान और भला कौन हो सकता है। ये लो स्विस बैंक की चेकबुक, इसमें जो चाहे रकम भर लो। ऐसा है तो परमाणु नाम का दुनिया का यह अजीम शाहकार आपका हुआ सुल्तान। बीनू बेटा इधर आओ। क्या बात है अंकल, और चॉकलेट देनी है क्या? अब और चॉकलेट हम नहीं देंगे, ये अंकल देंगे। अच्छा तो मैं इन अंकल के पास मैं अंकल के पास जाऊं? बिल्कुल जाओ। Thank you sweet uncle. अपने प्यारे अंकल की इजाज़त मिलते ही परमाणु किलकारी मारते हुए उछला और सीधा ब्रुनेई के सुल्तान के गले से जा लिपटा। आप हमें चॉकलेट दीजिए ना अंकल। चॉकलेट? कैसी चॉकलेट? वो वाली जिसे बच्चे खाते हैं, बड़ी मज़ेदार होती है। चॉकलेट दीजिए ना, प्लीज दीजिए ना अंकल। आ! सुल्तान की दाढ़ी को इतनी जोर से खींचा था परमाणु ने कि चीख पड़ा था वह। तुरंत ही सुल्तान ने दूर झटक दिया परमाणु का। पीछे हट कमबख्त। आ मम्मी। दूसरे क्षण बुक्का फाड़ कर रो पड़ा परमाणु। आ, आपने मुझे मारा, मैं मम्मी से कहकर आप तो पिटवाऊंगा हुआ। ओ क्या मुसीबत है ये, झुंझलाहट से चीख पड़ा सुल्तान। अबे इस चार साल के बच्चे के दिमाग वाला परमाणु को अपने साथ ले जाकर मुझे मरना है क्या? इसकी तो कोई फूटी कौड़ी भी नहीं देगा। ला मेरी चेकबुक वापस कर। एक मिनट सुल्तान साहब, अगर आप समझते हैं कि परमाणु बहुत ज़्यादा फ्लैशबैक में पहुंच गया है तो इसका इलाज भी है मेरे पास। इस एंटीडोट के रूप में जो फ्लैशबैक किरणों का प्रभाव खत्म करके आदमी को सामान्य कर सकती है, लेकिन इस समय मैं इसकी दो बूंदें ही परमाणु के मुंह में डालूंगा, जो परमाणु के फ्लैशबैक को चार साल के बच्चे से कम करके चौदह साल के इस किशोर तक पहुंचा देगा, जिसे आप जैसे चाहो अपनी बात मनवा सकते हो। बीनू बेटा रोना छोड़ो और इधर आओ, चॉकलेट हम तुम्हें देंगे। आ, आप बहुत अच्छे अंकल, लेकिन अब हमें चॉकलेट नहीं चाहिए।
ये चाहिए। अरे बीनू बेटा, ये क्या कर रहे हो? तुम चॉकलेट लेने आए हो ना, हम तुम्हें चॉकलेट देते हैं। तुम हमें ये शीशी वापस करो। मैं यहाँ चॉकलेट नहीं, यही शीशी लेने आया था त्योती। इस शीशी में भरा एंटीडोट टाइफून और मैडम कोल को फ्लैशबैक से बाहर निकालेंगे, समझे? अंकल, ये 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 क्या है? ओ नो, इसका मतलब तुम पर फ्लैशबैक किरणों का असर नहीं हुआ। तुम अभी तक बच्चे होने का नाटक कर रहे थे। आओ! सही समझे, क्योंकि मैं जानता था कि मेरा यही नाटक इस एंटीडोट को तुमसे बाहर निकलवा सकता था। तुम्हारी फ्लैशबैक किरणों का मुझ पर कोई असर नहीं पड़ा था, क्योंकि जिस परमाणु को तुमने अपनी फ्लैशबैक किरणों में फंसाया था, वो मैं नहीं बल्कि मेरी ड्रेस और बेल्ट पहने मेरा सहयोगी प्रबोध था, जिसके दिमाग पर तेरी किरणें बेअसर थी, क्योंकि उसका दिमाग यांत्रिक था, इंसानी नहीं। ओह, दाद देनी होगी तेरे दिमाग की जिसने उस समय तुझे मुझसे बचा लिया। लेकिन इस समय तू मेरे सामने इंसानी दिमाग के साथ ही है ना? अबे, अब अपने आप को फ्लैशबैक किरणों से कैसे बचाएगा? इस शीशी के बल पर, जिसमें इन किरणों का एंटीडोट भरा हुआ है। वैसे मुझे इस शीशे का ज़्यादा सहारा लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि तो इन किरणों का ज़्यादा देर तक वार कर पाए, मैं तुझे इसका मौका नहीं दूँगा। था फ्लैशबैक को बेबस करके परमाणु पलटा तो उसे सारा हॉल भिखारी की कटोरी की तरह खाली दिखाई दिया। ओह, मौके का फ़ायदा उठाकर यहाँ मौजूद सारे माफिया बॉस भागने में सफल हो गए। अब मुझे अकेले फ्लैशबैक को ही लेकर काला पानी जेल जाना होगा और इसे वहाँ पहुँचाकर जल्दी वापस भी लौटना होगा, क्योंकि फिर मुझे इस एंटीडोट को लेकर हॉस्पिटल पहुँचना है और उसकी मदद से टाइफून और मैडम कोल को सामान्य करना है। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं परमाणु सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक कैप्टन डूम में। तब तक के लिए धन्यवाद।